So hey all student and welcome back to my YouTube channel. This is Himanijoshi from Haldwani, Uttarakhand. तो आज मैं आपको यहाँ बताने आई हूँ कि काउंसलिंग कितने आ, मतलब स्टेजेस तक होते हैं, कितने राउंड होते हैं। अभी तक आपने सिर्फ तीन राउंड सुने होंगे, कुछ लोगों ने एक एक्स्ट्रा राउंड भी सुना होगा, बट जिन लोगों ने नहीं सुना है उनके लिए मैं यहाँ पर हूँ। तो ये video B S C nursing, A N M, G N M, paramedical सभी के लिए इन्फॉर्मेटिव है, तो please don't skip the video, video को एंड तक देखिएगा। वैसे नॉर्मली जो काउंसलिंग होती है वो थर्ड राउंड तक होती है, फर्स्ट सेकंड थर्ड, ये आप सभी को पता है। और जो काउंसलिंग की फ़ीस होती है वो हमें सिर्फ फर्स्ट राउंड में पे करनी होती है, सेकंड और थर्ड राउंड हमारी काउंसलिंग जो होती है फ्री में होती है, ठीक है। ये वाला मैंने सबका डाउट्स क्लियर कर दिया है। और कुछ स्टूडेंट मेरे से क्वेश्चन कर दिए, हम क्या सीधे डायरेक्ट सेकंड राउंड के काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर सकते हैं अगर हम लोग फर्स्ट को छोड़ दें? तो ऐसा नहीं होता है। फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग में जो डेटा फिक्स होता है वही सेकंड और थर्ड राउंड की काउंसलिंग तक चलता है। अगर आप फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग स्किप कर दोगे तो आपको सेकेंड और थर्ड काउंसलिंग में पार्टिसिपेट नहीं करने दिया जाएगा। अंडरस्टैंड मैं क्या बोल रही हूँ? इसलिए फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग में अपना नाम जरूर लिखवाइए। ये मत सोचिए कि सीधे सेकंड और थर्ड करवाऊंगा तो मुझे कॉलेज मिल जाएगा, ये आपकी बहुत बड़ी गलतफहमी है। और जो जो डॉक्यूमेंट्स आपको लगाने हैं, अगर आपके जर्नल वाले, अगर आपके पास ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट है, एस सी कैटेगरी वाले एस सी, जिसके पास जो भी सर्टिफिकेट है हो उसको आप लोग फर्स्ट काउंसलिंग में ही अपडेट करवा लीजिए। कहने का मतलब है फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग में ही उन सब डॉक्यूमेंट्स को आप लोग क्या करिए ना, आ, मतलब अटैच कर लीजिए या फिर लगवा लीजिए। क्योंकि ये मत सोचना कि फर्स्ट राउंड के काउंसलिंग में एक डॉक्यूमेंट नहीं लगाऊंगा तो कोई नहीं, सेकंड और थर्ड काउंसलिंग में लगवा लूँगा, ये भी नहीं होता है। फर्स्ट राउंड के काउंसलिंग में जितने डॉक्यूमेंट्स आपने लगाए हैं, जो सर्टिफिकेट आपने भरा है, जैसा भरा है, वही डेटा आपका सेकंड और थर्ड राउंड की काउंसलिंग तक चलता है, कोई चेंजेस नहीं होता है। तो इसलिए बहुत आराम से सोच समझ के पूरे डॉक्यूमेंट्स को अपडेट करके काउंसलिंग करवाइए। ये मत सोचना कि हम लोग सेकंड और थर्ड में डॉक्यूमेंट्स अपडेट कर लेंगे, नहीं, जो एक बार फर्स्ट काउंसलिंग में डॉक्यूमेंट्स लग गए वही आपके ओके, तो फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग में जो डॉक्यूमेंट्स आप लोग लगाते हैं वही आपके सेकंड और थर्ड तक चलते हैं।
आपको यहाँ पे बता दूं कि काउंसलिंग के लिए जो इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट्स होने वाले हैं वो होने वाले हैं आपका डोमिसाइल। डोमिसाइल आपका काउंसलिंग के टाइम पर बहुत ज़रूरी लगेगा, क्योंकि अगर आपका कॉलेज, अगर आपका डोमिसाइल उत्तराखंड का होगा तभी जाके आपको क्या होगा ना, कॉलेज मिलेगा, ठीक है। तो डोमिसाइल अपना ज़रूर प्रिपेयर कर लीजिए आप लोग काउंसलिंग के लिए। टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट, टी सी हो गया और माइग्रेशन सर्टिफिकेट हो गया, ये सब आपका ज़रूरी है और ये आपका एडमिशन के टाइम पर यूज़ होगा, ये अभी यूज़ नहीं होगा। हो सकता है आपसे ये डॉक्यूमेंट्स काउंसलिंग के लिए भी मांग ले, तो सारे डॉक्यूमेंट्स मैं आपको पहले से ही बता रही हूँ कि आपको प्रिपेयर करके रखने हैं। ओके, I hope आपको कुछ डाउट इस वीडियो से भी क्लियर हुए होंगे, कुछ नहीं हुए तो कमेंट सेक्शन में मेरे से पूछिए एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते करते रहिए। And so some love.